दोस्तों हम एक नसरी के बारे में आप लोगों बताने जा रहा हैं यह हमारी सफेद घीया है इसको मैं पॉली बैग में त्यार किया हूं एक पॉधा 10 रुपे के हमारी सेलिंग है और यह 45 दिन में फाल आ जाते है इसका फ़त इदम सफेद होता है पतली होती है लंबी होती है खाने बहुत स्वाधित होता है यह हमारी लोकी है यह हैवरी लोकी है यह भी 45-50 दिन में फाल दे जाती है यह एक फाल इसका पतला होता है ब्यलनाकार होता है और बहुत अच्छी फाल देती है यह हमारी हरा घीया है यह भी पतली और लंबी होती है यह भी 45-50 दिन में फाल के लिए तब तयार हैं जिस किसी किसान भाईयों को जरूत हो हमारे नर्सरी पर आ करके संपर्थ करें बहुत उनको अच्छा लाब मिलेगा हमारा जो पॉली बैग है इसमें पपीते की रेट ताइवान की नर्सरी डालने जा रहा है यह भी एक महिने आको नर्सरी प्यार मिलेगी यह पपीता रेट ताइवान जो होता है बहुत मीठा होता है एक स्का वोजन 3-4 किलीयों होता है इसमें बीज नहीं होता है फूरा स्वाधिक्त होता है इस नरसरी बांद 24 दिन में हम डाल देंगे इसमें चले आप अपनोंगों हम दिखाते हैं यह टमाट्र आप देख रहे हैं बहुत अच्छी वराइटी है यह 2 रुप्य पौधा एक टमाटर कहा यह इसका फ़ल 45-50 दिन में फ़ल आना शुरू है और अप्रेल महिने पूरा फ़ल करके लट जाता है मैं में पूरा प्वक कर प्यार हो जाता है जिसमें लगन शुरू होते हैं उसमें टमाटर हमारा 30-40 किलो प्रत किलो क्रेट से बिखता है लगन में साधी व्या इसनी जब अज्यास पैदा होती एक पादगोवी 1.5-2 किलो होती है इसका वो जन 2.5 किलो होता है यह रोपने से 90 दिन में त्यार हो जाती है यह भी लगन में त्यार होती है जो उसमें 25-30 किलो थोग भाव में बिखता है साधी बिया कर टाइम में अप्रेल मही में यह जिस इसने भी लोकी कद्मों 10 रुप्या करेर्ट में देता है